हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको एक इंडिकेटर के बारे में बताने वाला हूँ जो moving average पे चलता है और उसके अंदर टेक प्रॉफिट, स्टॉप लॉस और एक बार रेंज लगा रखी है। तो इसके बारे में डीपली बताऊंगा। ये इंडिकेटर वैसे बना रखा है ऑटोमेशन ट्रेडिंग के लिए, बट आपको लगता है कि आप इससे मैनुअल ट्रेड कर सकते हो तो आप मैनुअल ट्रेड भी कर सकते हो। तो मैं आपको जो डेमो दिखाऊंगा, हो सकता है कि ट्रेडिंग का डेमो ना दिखा पाऊँ क्योंकि इसके जो सिग्नल है वो काफ़ी लेट लेट आते हैं, इतनी जल्दी जल्दी नहीं आते। बट आप अपनी फ्रीक्वेंसी चेंज करके इसको और भी फास्ट कर सकते हो। तो मैं ट्राई करके देखूंगा, अभी कंफर्म नहीं हूँ, पर आपको दिखा देता हूँ इंडिकेटर। तो ये हम ट्रेडिंग व्यू पे पहुंच गए। अब आप जैसे हम ट्रेडिंग व्यू पे पहुंचे तो यहाँ पर उस इंडिकेटर का जो नाम है वो नाम दे रखा है मैंने उसको moving average. आप हमारी वेबसाइट पे जाकर सबसे नीचे जाओगे और यहाँ पर आप देखोगे इंडिकेटर रिक्वेस्ट, इस पेज पे जैसे क्लिक करोगे इस इंडिकेटर के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो। तो मेरे को आपका ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम आपको फिलअप करना होता है। तो जैसे मेरे को आपका ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम मिलेगा मैं आपको इसके इंडिकेटर के एक्सेस दे दूंगा। प्लस आप इस वीडियो के अंदर भी अपना ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम दे सकते हो, यहाँ से भी मैं कॉपी करके आपको एक्सेस दे दूंगा। जो ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम होता है, काफी लोग क्या करते हैं उन्हें ईमेल आईडी सेंड कर देते हैं। ईमेल आईडी नहीं चाहिए, यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो ये वाला आपका ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम होता है। जैसे मेरा जो ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम है मनोज वर्मा, आप देख सकते हो। इसी तरीके से आपका भी एक ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम होगा, वो मुझे सेंड करना। ईमेल आईडी प्लीज ना सेंड करें, उससे मेरे को मैं आपको एक्सेस नहीं दे सकता। अच्छा, आप आ जाते हैं इंडिकेटर पे। तो अभी के लिए मैं आपको पांच मिनट के टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ ये वर्क कैसे करता है। तो सबसे पहले मैं इंडिकेटर को लगा देता हूँ। ये मैंने इंडिकेटर को लगाया, जैसे लगाऊंगा यहाँ पर ये अभी लग जाएगा। ये कुछ तरीके से इस तरीके से लग गया। इसका जो लास्ट सिग्नल बना वो यहाँ पर बना है और ये आप अपने हिसाब से कर सकते हो। बहुत ज़्यादा डिमांड थी इस इंडिकेटर की क्योंकि आधी से ज़्यादा मार्केट है ना moving average पे ही काम करती है, तो बहुत ज़्यादा डिमांड थी। बस इसे थोड़ा सा एडवांस कर रखा है, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। तो ये क्या करता है, इसके अंदर हमने इंडिकेटर की सेटिंग में जाएंगे तो आप यहाँ देखोगे फर्स्ट एस एम है, मतलब simple moving average. तो मैंने बाय डिफॉल्ट जो simple moving average ले रखी है ट्वेंटी वन की ले रखी है और सेकंड moving average मैंने ले रखी है टू हंड्रेड की। तो ये दोनों का क्रॉस ओवर है। जब ये दोनों क्रॉस ओवर करते हैं तो ये अपना सिग्नल दे देता है और जहां पर सिग्नल देता है उसके ओपन प्राइस से आपका एक टेक प्रॉफिट लग जाता है, एक स्टॉप लॉस लग जाता है। अगर आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर रहे हो और रेगुलर ऑर्डर वगैरह लगा रहे हो तो इस take profit and stop loss को यूज करके आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग भी कर सकते हो। और ऐसा नहीं है कि आपको इसी इनपुट पे काम करना है। आपको लगता है कि हाँ भाई मैं तो 50 और 100 की moving average पे काम करना चाहता हूँ क्रॉस ओवर पे, तो आप यहाँ 50 डालोगे या 100 डालोगे, तो इस इनपुट को आप चेंज कर सकते हो अपनी मर्जी से। बस इसके अंदर एक चीज मैंने और ऐड कर रखी है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर लिख रखा है मैंने bar range, bar sorry bar range point. अब ये क्या है मैं बता दूं, बाय डिफॉल्ट मैंने 99 कर रखा है। तो थोड़ा सा इसकी भी थ्योरी समझा दूं मैं आपको।
तो जैसे कि इस इंडिकेटर ने यहाँ पर सिग्नल दिया शॉर्ट का। अब हम मान लेते हैं कि हम ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर रहे हैं, हम मैनुअल वाली बात नहीं कर रहे, ऑटोमेशन वाली बात कर रहे हैं कि हमने ऑटोमेशन ट्रेडिंग पे लगा रखा है कि हाँ इस इंडिकेटर पे अलर्ट्स लगा दिया और जब भी अलर्ट देगा हमारे ऑर्डर अपने आप पहुंच जाए। तो सपोज मानो इनने यहाँ पर सिग्नल दिया शॉर्ट का, पर रियलिटी में सिग्नल कहाँ बना था, इसमें रीपेंट दूर करने के लिए हमने ये सिग्नल ओपन पे यहाँ करवा रखा है, बाकी रियलिटी में सिग्नल है ना यहाँ पर बना था इससे पहली वाली कैंडल पे। वो इसलिए बना था क्योंकि कई बार क्या होता है जब क्रॉस ओवर होता है, जब कैंडल कंफर्म नहीं होती तो क्रॉस ओवर आपस में हटते हैं बनते हैं हटते बनते तो सिग्नल आता है जाता है आता है जाता है, तो उसे रीपेंट कहते हैं। तो उस रीपेंट को हटाने के लिए हमने नेक्स्ट कैंडल की ओपनिंग कर दी कि भाई जब सिग्नल कंफर्म हो जाए, क्लोज हो जाए कैंडल, तो अगली कैंडल पे सिग्नल दे दे। तो भाई कई बार क्या होता है जब moving average क्रॉस कर रही होती है, एज एग्जाम्पल इनने क्रॉस करा और ये कैंडल बन गई काफी लंबी, ये लगा लो ये बन गई इतनी बड़ी, ये कैंडल कुछ इतनी बड़ी बन गई। अब क्या होता है कि सारी मूवमेंट तो ये यही कैंडल खा गई इसकी। अब शॉर्ट का सिग्नल आया, सारी मूवमेंट यही खा गई, अब आगे की जो कैंडल बनेगी वो एवरेज बनेगी, तो वो मूवमेंट नहीं रहेगी। तो ऐसे में आप एक रेंज दे सकते हो कि जो सिग्नल जिस कैंडल पे आया, जैसे ये सिग्नल तो आपको दिख रहा है इस कैंडल पे आया, तो इसकी जो पहली वाली कैंडल है वो इतने रुपए के अंदर हो जब मुझे ये सिग्नल मिले, अलर्ट्स मिले, अदरवाइज मुझे ये अलर्ट्स नहीं मिले। ये बस आपको करना होता है। तो इसके लिए क्या करना होता है मैं थोड़ा सा बता दूं, एज एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूं। इस कैंडल का जो लो है ऊपर आप, अब मैं थोड़ा सा दिखा दूं, यहां पर आप देखोगे ऊपर है ना एच एल सी ओ लिखा है, सॉरी ओ एच एल सी लिखा है। ओ का मतलब ओपन, एच का मतलब हाई, एल का मतलब लो, सी का मतलब क्लोज। तो अगर हम इस कैंडल का जो हमारा सिग्नल आया यहाँ पर, इससे पहली वाली कैंडल का अगर हम हाई देखेंगे तो दो सौ एक रुपए चालीस पैसे और लो देखेंगे तो दो सौ रुपए। इट्स मीन इनने है ना एक रुपए चालीस पैसे की मूवमेंट दी है। अब मैं चाहता हूं कि ये दो रुपए के अंदर कैंडल हो तो मेरे को सिग्नल मिले, क्योंकि इतनी मूवमेंट के, इससे बड़ी मूवमेंट होगी तो मार्केट इतनी डाउन नहीं जाएगी। तो ये एडवांस फीचर इसके अंदर ऐड करा। तो जैसे मैं इधर दो रुपए कर देता हूँ, बाय डिफॉल्ट तो नौ सौ निन्यानवे कर रखा है, जिससे बाय डिफॉल्ट जो लोग काम कर रहे हैं तो वो कर पाए, मतलब जो रेंज को लेना ही नहीं चाहते, क्योंकि इतनी बड़ी रेंज मोस्टली किसी भी स्टॉक में नहीं बनती कैंडल में। तो हमने यहाँ देखा कि 200 उतना करा हमने, दो रुपए तो सिग्नल शो हो रहा है, पर हमें पता है एक रुपए चालीस पैसे की कैंडल है। तो हम क्या करते हैं, हम इधर जाते हैं दोबारा सेटिंग में और इधर कर देते एक रुपए तीस पैसे से नीचे की कैंडल हो तो मुझे सिग्नल ना दो, दिखाई दे। तो ये देखिए मैंने one one rupees one point three three zero पैसे पैसे करा एंड जैसे मैंने ओके करा ये सिग्नल गैप हो गया। तो अब यहाँ टीपी का सिग्नल आपको शो हो रहा है, पर टीपी पे तो जब ट्रेड ही नहीं मिलेगी तो एग्जिट ही नहीं करेगा, तो इसको छोड़ दीजिए, पर ये सिग्नल गैप हो गया। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि आप पर्टिकुलर रेंज भी सिलेक्ट कर सकते हो कि सिग्नल जो आ रहा है उससे पहली वाली कैंडल, सिग्नल जैसे इस कैंडल पे आया है और उससे उसकी प्रीवियस कैंडल जो है उसकी रेंज इतनी ज्यादा ना हो, ठीक है जी, अपनी रेंज भी डाल सकते हो। तो ये चीज मैंने आपको समझा दी।
अब आ जाते हैं, हम इसे मिनिमाइज कर देते हैं और इसे रीसेट कर देते हैं इंडिकेटर को दोबारा, जिससे शो होने लग जाए। तो अगर अगर आप रेंज पे काम नहीं करना चाहते तो आप इस जो 99 है इसको आपको छेड़ने की जरूरत नहीं है, अपना अच्छी तरीके से वर्क करेगा। बट अगर आप रेंज पे काम करना चाहते हो तो एक्स्ट्रा फीचर दे रखा है। अब आ जाते हैं हम थोड़ा सा और चीजों पे। तो अब मैं आपको एक चीज दिखा देता हूँ। यहाँ पर इनने शॉर्ट का सिग्नल दिया है। मैंने जैसे आपको बताया कि मैंने जो moving average बाय डिफॉल्ट डाल रखी है 21 एंड 200 की moving average डाल रखी है। तो आप चाहो आप अपनी moving average डाल सकते हो। तो अगर आप देखोगे, मैं आपको दो इंडिकेटर लगा के दिखाता हूँ। इधर गया और मैं दो moving average लेता हूँ, एम ओ वी आई। ये मैंने टू टाइम इस पे क्लिक करा तो दोनों moving average इधर आ गई। एक moving average को कर देता हूँ मैं 21 का और दूसरी को कर देता हूँ मैं टू हंड्रेड का, जैसे हमारी moving average है। और इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो सकता है तो मैं कर देता हूँ, हाँ पहले से चेंज है। अब ये देखिए 21, ये 200 की है, 21 ने क्रॉसिंग डाउन करा 200 की moving average को यहाँ पर। तो मैंने जैसे बताया था सिग्नल यहाँ पर बना है, पर कई बार क्या होता है moving average आपस में क्रॉस ओवर करती है और हटती है, तो इसे है ना रिपेंट कहते हैं। तो इसलिए हमने क्लोजिंग बार लगा दिया है। तो जैसे ही क्लोज हुई कैंडल, अगली कैंडल पे सिग्नल मिल गया हमें शॉर्ट का, ठीक है जी। अब इस कैंडल का हाई लो अगर आप बार रेंज करना चाहते हो तो रियलिटी में इस कैंडल का हाई रेंज होगा उससे प्रीवियस कैंडल का, जहां आपको सिग्नल दिख रहा है, प्लॉट दिख रहा है, उससे प्रीवियस कैंडल का। तो ये मैंने moving average दिखा दी। ऐसे जो भी आप moving average लगाना चाहते हो वो इनपुट आप इंडिकेटर में डालोगे और उसके अकॉर्डिंग ये आपको सिग्नल देने लगेगा। अब आ जाते हैं मेन बात पे। जब इनने शॉर्ट का सिग्नल दिया तो उसके बाद इनने क्या करा, यहां पर आप देखोगे शॉर्ट का सिग्नल दिया इनने, यहां पर ये शॉर्ट का सिग्नल दिया, तो इनने क्या करा, एक परसेंट का आपका एक टेक प्रॉफिट लगा दिया जो कि यहां पर हिट हुआ, आप देख सकते हो, और आधे परसेंट का इनने स्टॉप लॉस लगा दिया, पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस लगा दिया। कहां से लगाया, अपने ओपन प्राइस से, जो कैंडल का ओपन प्राइस है उससे कैलकुलेट करके इनने लगा दिया। तो ये ऑटोमेशन ट्रेडिंग में काम आता है कि जब भी आपका शॉर्ट हो तो आपका ऑटोमेटिक स्टॉप लॉस लग जाए और ये लग जाए। तो बस आपको इस इन दोनों के अंदर क्लोज पोजीशन का सेंटेक्स डालना होता है, तो ये आपका वर्क करता है। तो आई थिंक आपको समझ आ गया होगा किस तरीके से काम करा जाता है। अब आ जाते हैं अलर्ट्स पे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका है ना जो इनपुट है उसको हम छोटा करते हैं। तो वैसे इंडिकेटर मैंने चेक करके देखा फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। कई जगह मैंने वन इस टू का फोर, वन इस टू फोर का रेशियो लिया कि आधे परसेंट का लॉस और टू परसेंट का प्रॉफिट, तो काफी अच्छे रिजल्ट मिले। कई जगह मैंने वन पॉइंट आधे परसेंट का लॉस और वन परसेंट का प्रॉफिट, वहां भी काफी अच्छे रिजल्ट मिले। बट आप अपनी स्क्रिप्ट पे चेक करके देख लीजिए, हजार से ज्यादा स्क्रिप्ट है, और आपको निफ्टी फिफ्टी में चेक करना है, इंडेक्स में चेक करना है, जहां भी चेक करना है आप अपने अकॉर्डिंग चेक करके देखिए कि हाँ ये काम कर रहा है नहीं कर रहा। दूसरी बात, आपको पता ही होगा कि हमारे प्लेटफॉर्म पे पेपर ट्रेडिंग टोटली फ्री है, वो भी विथ एल्गो। तो आप पेपर ट्रेडिंग कर सकते हो विथ एल्गो इससे लगा के। तो जब भी आप करोगे अलर्ट्स कैसे बनाने हो वो बता देता हूं, पर अगर आपको सिंटैक्स समझने तो उसकी वीडियो मैंने पहले ही बना रखी है, उसे देख लीजिएगा। तो पहले हम आ जाते हैं इस पे अलर्ट्स कैसे लगाते हैं। सबसे पहले हम इसका इनपुट चेंज करते हैं जिससे कि हम समझ पाए। तो अभी हम रियल ट्रेड ना करते हुए हम है ना पेपर ट्रेड करके देखेंगे, पर आप जब रियल करोगे तो आप रियल भी कर पाओगे। तो हम पेपर ट्रेड के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले इसका इनपुट चेंज करते हैं। तो हम करते हैं फाइव की moving average और नाइन की moving average दोनों के क्रॉस ओवर कर देते हैं, जिससे जल्दी जल्दी सिग्नल आए। अभी हमें प्रॉफिट एंड लॉस से मतलब नहीं है, अभी अभी मतलब है जल्दी सिग्नल से। अभी पांच मिनट का टाइम फ्रेम है, अब ये गलत हो गया, कितनी देर तक मैं वीडियो बनाऊंगा, तो इसलिए मैं इधर गया और इसको पंद्रह सेकंड का टाइम फ्रेम करा। तो पंद्रह सेकंड के अंदर भी काफी देर देर में सिग्नल देखने को मिल रहे हैं मेरे को। अच्छा, जो प्रॉफिट एंड वो है उसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ। यहाँ पर टेक प्रॉफिट की जो परसेंटेज है पॉइंट टू परसेंट कर देता हूँ और जो स्टॉप लॉस है मेरा पॉइंट वन परसेंट कर देता हूँ। तो मैंने दोनों चीजें इस हिसाब से कर दी। अभी लाइनें देखोगे बिल्कुल पास पास हो गई, आप खुद देख सकते हो। तो अभी जो भी मैंने moving average डाली है अपने हिसाब से मैंने डाल ली है, और अभी हम यहाँ देखते हैं कि सिग्नल किस हिसाब से बन रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको एक चीज दिखेगी कि यहाँ पर लॉन्ग टीपी शो हो रहा है, पर लॉन्ग का सिग्नल तो शो ही नहीं हुआ। ये इसका कारण मैं बताऊं, ये इसी के पीछे लॉन्ग का सिग्नल है। अगर मैं इंडिकेटर के पीछे जाऊंगा स्टाइल में जाके और यहाँ से इस लॉन्ग टीपी को हाइड करता हूं तो देखो लॉन्ग का सिग्नल पीछे। तो जिस कैंडल पे उनने लॉन्ग दिया उसी कैंडल पे पॉइंट टू परसेंट का टारगेट हिट हो गया, इसलिए वो लॉन्ग टीपी शो कर रहा है, आपको दूसरा वाला प्लॉट शो कर रहा है। अब आ जाते हैं हम पेपर ट्रेडिंग पे। पेपर ट्रेडिंग के लिए क्या करना होता है, हमें सेंटेक्स के पेज पे जाना होता है। हम गए सेंटेक्स के पेज पे, ये मैं एक बार ओपन कर देता हूँ। ये सेंटेक्स के पेज पे गए हम। जैसे हम सेंटेक्स के पेज पे गए, यहाँ पर आपको पेपर ट्रेडिंग के कोड मिलेंगे। अभी मैं रियल ट्रेडिंग बिल्कुल भी नहीं दिखा रहा क्योंकि टाइम वेस्ट हो जाएगा और समझ में नहीं आएगा। तो ये पेपर ट्रेडिंग पे गए और यहाँ पर जाने के बाद आपको सेमी ऑटोमेशन, फुल्ली ऑटोमेशन और एक्टिव क्लोज, ये चार कोड दिख रहे हैं। तो हम यहाँ पर फुल्ली ऑटोमेशन लेंगे। फुल्ली ऑटोमेशन आपको मैं कई बार बता चुका हूं कि ओल्ड ट्रेड को क्लोज करना, न्यू ट्रेड को ऐड करना। अगर ओल्ड ट्रेड है देन क्लोज करना। तो मैंने इसे कॉपी करा, कॉपी करने के बाद मैं ट्रेडिंग व्यू पे जाता हूं। यहाँ पर मैं अलर्ट्स बनाता हूं। तो अलर्ट्स बनाने के लिए मैं इस वॉच के आइकन पे क्लिक करूंगा। जो भी हमारे अलर्ट्स बनते हैं इस वॉच के आइकन पे क्लिक करोगे तो साइड में बनते हैं। तो मैं इस वॉच के आइकन पे क्लिक करूंगा, इधर गया, इंडिकेटर का नाम लिया moving average. यहाँ पर आठ तरह के सिग्नल है, long, short, long TP, short TP वगैरह वगैरह। बट मुझे fully automation take profit stop loss लेने के लिए चार अलर्ट्स लगाने पड़ेंगे पर स्क्रिप्ट पे। तो मैं क्या करता हूँ, एक लॉन्ग लिया। इधर जब हम पेपर ट्रेडिंग करते हैं तो यहाँ पर हम टैग नहीं डाल सकते, कुछ भी नहीं डाल सकते, हमें सिंपली कोड डालना पड़ेगा। और मैं यहाँ पर कोड डाल देता हूँ बाय का, ठीक है जी। ये दस क्वांटिटी मैंने बाय का कोड डाल दिया फुल्ली ऑटोमेशन का, और ये सेव कर दिया, अब यहाँ अलर्ट्स बन जाएगा। उसके बाद मैंने दोबारा इधर गया कोड पे, यहाँ सेल का कोड कॉपी करा, ये कॉपी बटन से कॉपी हो जाता है। दोबारा इधर गया और इधर जाने के बाद मैंने, अच्छा एक चीज मेरे से गलती हो गई कि मैंने क्या करा, मैंने, मैं लॉगिन कर लेता हूँ, मैंने ना जो पेपर ट्रेडिंग का यूआरएल है वो नहीं डाला, उसके बिना ऑर्डर नहीं जाएंगे। तो पेपर ट्रेडिंग का यूआरएल आपको इधर मिलेगा आपके डैशबोर्ड पे, इस पे कॉपी करना है, कॉपी बटन से कॉपी हो जाएगा। इधर गए और दोबारा से एडिट करता हूँ इंडिकेटर को, यहाँ वेबहुक यूआरएल के अंदर वो यूआरएल डालते मैंने वो डाल दिया और ये सेव कर दिया। तो यहाँ पर डालना होता है, अदरवाइज आपका ऑर्डर नहीं जाएगा। अब आ जाते हैं हम दोबारा से सेल के अलर्ट्स पे। तो पहले हम कोड कॉपी करके लेके आ जाते, कॉपी करा, अलर्ट्स पे गया, इधर मैंने बनाया, सॉरी ये इंडिकेटर खोल दिया मैंने, अलर्ट्स पे क्रिएट करा, इंडिकेटर का नाम लिया। पहले हम लॉन्ग बना चुके हैं, अब हम शॉर्ट सेलेक्ट करेंगे, वंस पर बार करेंगे, पीछे भी वंस पर बार करना भूल गए, वंस पर बार इसलिए करेंगे जितनी बार सिग्नल आए। और यहाँ पर अगर देखोगे तो पेपर ट्रेडिंग का यूआरएल बाय डिफॉल्ट आ गया है, इसे रिमूव करेंगे और इसे डाल देंगे सेव। अब हमारे लॉन्ग और शॉर्ट के सिग्नल बन गए। तो पहले मैं इधर जाके इसको भी वंस पर बार कर दूं। अब हमारे लॉन्ग और शॉर्ट के सिग्नल बन गए। अब हमें क्या करना है, take profit and stop loss के सिग्नल बनाने हैं। तो हम क्या करेंगे, दोबारा इधर जाएंगे और ये एक्टिव पोजीशन है, अगर हमारी कोई पोजीशन है उसे काटे तो हम इसे कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ जाएंगे, यहाँ पर पहले हम लेंगे लॉन्ग साइड के टेक प्रॉफिट स्टॉप लॉस, इधर गए, moving average लिया, यहाँ लेंगे लॉन्ग साइड टीपीएसएल, ये सेलेक्ट करेंगे, वंस पर बार कर देंगे और इसे क्लिक करके इधर सेव कर दिया। ऐसे हम शॉर्ट साइड का करेंगे, थोड़ा सा जल्दी बता रहा हूं मैं आपको। इधर गए, ये आठवां नंबर पे लॉन्ग ये लिया और इसे कर दिया। अगर आप देखोगे एक सिग्नल भी आ गया, अभी दिखाता हूं मैं आपको। अब देखोगे आप कि यहाँ पर एक सिग्नल आया ये वाला, अगर इसके अंदर जो सिग्नल आया वो क्या है, शॉर्ट का आया। तो अगर हम अपने इधर जाओगे और यहाँ तीसरे नंबर पे पेपर ट्रेडिंग है, इसे मैं ओपन करता हूं, तो आप यहाँ देखोगे मेरी 10 क्वांटिटी से झील के अंदर ट्रेड लग गई है, जो अभी एक्टिव ट्रेड है, जो बाइंग प्राइस है वो ये, इसे कहते हैं ऑटोमेशन ट्रेडिंग। बट मैंने अभी आपको रियल मार्केट में नहीं दिखाया। आप Zerodha, Fyers, Alice blue, Samco and एक एक्सचेंज और है, नाम भूल रहा हूं, 5 ब्रोकर हैं जो हम सपोर्ट करते हैं, इंडियन ब्रोकर और एक Binance crypto broker, crypto exchange है, उसे सपोर्ट करते हैं। तो इस तरीके से आप उनके साथ भी ऑटोमेशन रियल ट्रेड के साथ भी कर सकते हो, पेपर ट्रेड के साथ भी कर सकते हो। अब मैंने आपको दिखाया एक ऑर्डर लग गया। अब हम इंडिकेटर पे चलते हैं। ऐसा अब ये देखो टारगेट भी हिट हो गया, बहुत जल्दी टारगेट हिट हुआ। आप यहाँ देखोगे पेपर ट्रेडिंग पे आए, ये देखो मेरा प्रॉफिट बुक हो गया। तो आप देखोगे मैंने सेल करा था और सेल एग्जिट हो गया और मुझे 4 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। चार, सॉरी, चार पॉइंट का प्रॉफिट कैसे हो गया मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा, इतने छोटे से टाइम फ्रेम में 4 पॉइंट कैसे मिल गए। एक मिनट में देख लेता हूं यहां पर और यहां पर।
नहीं मुझे समझ, अच्छा हाँ चार पॉइंट टोटल ऑफ उसके अंदर मिले होंगे, हो सकता है, चलो कोई नहीं, दस स्टॉक के अंदर चार रुपए बचे, इस तरीके से होगा। आप कैलकुलेशन कर लेना, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो गया था। तो इस तरीके से मेरी पेपर ट्रेड हो गई, आप देख सकते हो। अगर मैं अभी पीसी भी बंद कर देता हूं तो मेरे ऑर्डर जाते रहेंगे, वो रियल ट्रेड हो या पेपर ट्रेड हो। और एक बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं मेरे पास कि क्या हम मोबाइल पे कर सकते हैं। जैसे मैं ब्राउजर खोल के पीसी पे कर रहा हूं वैसे ही आपको मोबाइल पे करना है। आप मोबाइल पे कर सकते हो, पीसी पे कर सकते हो। कई लोग कहते हैं वीपीएस लेना जरूरी है, कोई लेने की जरूरत नहीं, पीसी बंद कर दो, ऑर्डर जाते रहेंगे। रियल ट्रेड कर रहे हो तो आपकी एपीआई कनेक्ट होनी चाहिए। <coughs> रियल ट्रेड कर रहे हो तो आपको डेली एपीआई कनेक्ट करनी होती है, जिसके अंदर दो से पांच मिनट लगते हैं, कंपलसरी है ये। और आप वैसे ट्रेड कर रहे हो तो फिर आपको क्या कहते हैं पेपर ट्रेडिंग में एपीआई कर, कनेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती अगर आप ट्रेडिंग व्यू के डाटा से ट्रेड कर रहे हो। तो मैं आपको दिखा चुका हूं एक ट्रेड। इसी तरीके से आप काम कर सकते हो, इंडिकेटर के एक्सेस ले सकते हो। कमेंट में अपना ट्रेडिंग व्यू का यूजर नेम सेंड कर देना, मैं एक्सेस दे दूंगा। रात को आठ से दस बजे हम एक्सेस देते हैं। और एक बार इस इंडिकेटर को चेक करो, काफी मस्त इंडिकेटर लगा। बस आप अपना आईक्यू लेवल लगाना कि आपको कौन सी moving average लेनी है। मैंने बाय डिफॉल्ट 21 और 200 की moving average लगा रखी है। तो thank you for watching this video. अगर कोई भी सवाल हो कमेंट में कर सकते हो, प्लस हमारे ट्रेडिंग व्यू Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हो। बाय।